तो शुरू करें तो दोस्तो आज की जो आपकी सबसे अधा फर्माईश वाला गाना है वो लिया है मैंने 52 का दामन जो की हर्यान भी गाना है और बहुत ही बड़ा हिट हो चुका है और वाके गाना भी बहुत ही शांदार है और इसका मुजिक तो बहुत ही लाजवाब है इस्पेशली वो जो मैंने स्टार्टिंग में बजाये था तो चलिए इस पूरे गाने को स्टेप बाइ स्टेप और नोटेशन के साथ सीख लिया जाए नमस्कार मैं हूं संजे और आप देख रहे हैं सीखो सरल चलिए शुरू करते हैं इस गाने को हम सीखेंगे मिदल ओक्टिप के ई नोट से इस नोट से हम इस गाने को उठाएंगे ठीक है इस गाने मुझे सारे नोट से लगेंगे वो सारे के सारे मिदल ओक्टिप के ही है बस एक नोट है बी यह है लोर अक्टिप का तो इस गाने के लिए जो मैं टॉन से लग कर रहा हूँ वो प्यानो वाली ही टॉन है जिसका नमबर है डबल जीरो और यह जो मोडल है जिसमें मैं प्ले करके दिखा रहा हूँ आपको यह है केसियो का सेवंटीएट तो गाने की जो फस्स लाइन है वो है अपना रूप रंग सजाओं महंदी हाथां में लगाओं गाने की जो बोल है वो हर्यानवी में तो कहीं कुछ गल्दियों बोलने में तो माप कीजेगा और अगर आपको भी बजाने में कुछ परिशानी हो तो आप इसको हिंदी में समझकर भी बजा सकते हैं जैसे की अपना रूप रंग सजाओं महंदी हाथों में लगाओं ठीक है तो आप इसको हिंदी में करके भी बजा सकते हैं इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो देखिए पहली लाइन में आपको play करके दिखा रहा हूँ फिर आपको step by step notation के साथ बताता चलूँगा देखिए ठीक है तो यह थी पहली लाइन अब इसको धीरे धीरे समझ देते हैं देखिए अपना E और F sharp अपना ठीक है E note से शू करेंगे आपना रूप रूप के लिए दो बारे सजाओँ सजाओँ के लिए दो बारे ठीक है तो यह हो गया अपना रूप रंग सजाओँ इसके बाद मेहनदी हाता में लगाओँ देखिए मेह दी महंदी में भी E नोट से शुकर रहे हैं महंदी D आएगा F शार्ट पर महंदी फिर हाथां में लगाऊं ठीक है? तो कैसे हो गई है? महंदी हाथां में लगाऊं ठीक? तो पूरी लाइन को एक बार सिंगल फिंगर से देखिए अपना रूप रंग साजाऊं महंदी हाथां में लगाऊं ठीक? अब इसके बाद सैकेंड लाइन है पायल कंगन भी मंगवाऊं फिर नीर भरन में जाऊं देखिए कैसे पले होगी? फिर आपको step by step बताऊंगा ठीक है? अब इसको देखिएंगे धीरी धीरे पायल पायल काँ से स्टार्ट हुआ? जी नोट से पायल कंगन भी मंगवाऊं अब इसके बाद फिर नीर नीर आएगा ए पर देखिए नीर भरन मैं जाऊं ठीक है? फिर से देखिए पायल कंगन भी मंगवाऊं ठीक इसके बाद फिर नीर भरन में जाऊं फिर अब इसके बाद लाइन है घुंगट काड़ा सा काड़ू ना कसर घालूंगी देखिए ये वाली लाइन इस्टार्ट होगी जो मैंने कहा था एक नोट है लॉर ओक्टिव का बी नोट यहां से घुंगट काड़ा सा काड़ू ना कसर घालूंगी ये देखिए घुंगट ठीक बी दो बार लॉर अक्टिव का इसके बाद काड़ा सा काड़ू ना के लिए अफशार कसर पापस घालूंगी तीन बार अफशार घालूंगी ठीक है तो कैस हो का सिंगल फिंगर से देखिए कंटिन्यू ठीक अब इसके बाद में लाइन आती है बावन गच्का दामन पैर मठक चलूंगी देखिए पहले में आप लेकर के दिखा रहा हूँ फिर आपको step by step बताऊंगा अब इसको दिरी दिरी देखिए बावन बावन कांसे स्टाड़ू का जी नोट से बावन गज का दामन पैर पैर पे ध्यान रखेगा तीन नोट लगे है ठीक है ये चीज़ ध्यान रखेगा D F sharp ठीक है तो पैर अब मटक चलूंगी मटक चालूंगी ठीक है तो एक बावन गज का दामन पैर मटक चलूंगी ठीक है और ये जो लाइन है बावन कज का दामन पैर मटक चलूंगी ये दो बार प्ले होगी ठीक है ठीक अब इस लाइन के बाद इस गाने का सबसे शांदार मुजिक आता है तो इस मुजिक को प्ले करने के लिए हम इसमें औरगन वाली टॉन सेट कर लेंगे इसमें 60 नमबर है औरगन का बाकि अगर आप लोग सट करना चाहें तो इसको हर्मोनी वाली टॉन पर सट कीजेगा उसमें और भी ज़्यादा मजाएगा क्योंकि हर्मोनी वाली टॉन में ये मुजिक बहुत ही प्यारा लगता है अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं इस पर हर्मोनी पर भी टुटोरियल बना दूँगा अगर आपने इस गाने का ये वाला मुजिक नहीं सीखा तो बिलकुल भी मजा नहीं आएगा तो इस मुजिक को बिलकुल ध्यान से सीखिए तो पहले मैं आपको इस मुजिक प्ले करके दिखा रहा हूँ फिर आपको स्टेप बाई स्टेप बताऊंगा ठीक है अब इसको दिरी दिरे समझ देते हैं चलिए अब इस मुजिक को दिरी दिरे स्टेप बाई स्टेप समझ देते हैं तो यह music start होगा E note से middle octave के जहां से हमारा गाना start हुआ ठीक है वहीं से आप इस music को शुरू करेंगे तो music बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है बिल्कुल simple है एक ही line को आपको तीन बार play करना है और बस last में थोड़ा सा change कर दिना है देखी क्या है first line क्या करना है ये चीज़े तो क्या क्या हमने E G F sharp E C sharp C sharp फिर F sharp मेंने कितनी बार play किया पाँच बार ठीक उसके बाद G F G F sharp दबा देना है ठीक है फिर देखिए बस इतना करना है ठीक है देखिए E G F E C C F F F F F G F ठीक है यहाँ पर मैंने F sharp को F बोला है और C sharp को C बोला है सिर्फ समझाने के लिए ठीक है ताकि बोलने में आसानी हूँ मगर यह C sharp है और यह F sharp है तो क्या हुआ बस यही चीज़ आपको तीन बर बजानी है ठीक है और जब आप तीन बर रिपीट कर लेंगे तो आपको क्या करना है क्या किया G F sharp E ठीक है जल्दी से इस तरीके से ठीक तो सबसे पहले यह किया और इसको एक बार फिर और एक बार फिर यान यह तीन बर बजाना है और बजाने के बाद यह कर देना है ठीक अब इसके बाद शुरू होता है अंत्रा अंत्र की पहली लाइन है गाउं में होवेगा आज खुडका जुत्ती मलकन आली पहरूं ठीक है तो पहले देखिए गाउं में होवेगा आज खुडका यह देखिए तो यह स्टार्ट होगा B note से Middle octave के B note से देखिए गाउं में होवेगा आज खुडका क्या किया गाउं में होवेगा आज खुडका ठीक है इसके बाद जुत्ती मलकन आली पहरूं सेम Continue play कर देना है जो अभी हमने सीखा उसको Continue play कर देंगे तो आटोमेटिक प्ले हो जाएगा जुत्ती मलकन आली पहरूं ठीक बाद सिंगल फिंगर से देखिए गाउं में होवेगा आज खुडका इसी को हम Repeat कर देंगे तो play हो जाएगा जुत्ती मलकन आली पहरूं ठीक अब इसके बाद छेड़ी की बहुँआं में तकरार जब मैं हवा की तरियां ले रहूं यह बड़े अच्छे लाइने देखिए तो बड़े मज़ेता लाइने यह यह कहां से स्टार्ट होगी यह भी E-note से स्टार्ट होगी देखिए छड़ेगी बहुआं में तकरार जब मैं हवा की तरियां ले रहूं ठीक अब एक बाद सिंगल फिंगर से कंटीनी देखिए इस लाइन को ठीक अब इसके बाद लाइन है सोने की गुट गले में हार डालूँगी इसको देखिए ठीक तो यह कहां से पले होगी यह भी वहीं से E-note से सोने की गुट गले में हार डालूँगी ठीक है देखिए ठीक और इसके बाद वही लाइन है जागी जो शुरूई में हमने सीखिए दी बावन गच का दावन पैर मटक चलूँगी ठीक है और इस लाइन को आपको फिर से दो बार पले करना है और इसके नेक्स्ट वाले जो अंत्रा होगा वो अंत्रा भी आपको बिल्कुल ऐसे ही पले करना है जैसे हमने ये वाला सीख है तो प्लीज फटावट कर लीजिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब के बगल में जो बैल आइकन का बटन होता है जो घंटी वाला निशान होता है उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा जिससे वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंथ मिल जाए और अगर सीको स्रॉल पर आप और भी सुपर हिट सॉंग प्यानो और हार्मोनियम पर प्ले करना सीखना चाते हैं तो लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा तो मिलते हैं आपकी अगली फर्माइश के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहिन